हेलो बच्चों, आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं हिंदी काव्य खंड के चौथे अध्याय के बारे में, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे बिहारी लाल जी का जीवन परिचय और साथ साथ में देखेंगे बच्चों रचनाएं, और यह भी देखेंगे कि आप अपनी परीक्षा में जब जीवन परिचय को लिखेंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है बिहारी लाल जी का जीवन परिचय, तो कैसे सही तरीका होगा लिखने का, कैसे आप अपने एग्जाम में लिखेंगे जो बेहतर तरीका होगा। तो आज की क्लास में हम लोग पूरा ये देखने वाले हैं। तो चलिए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि कैसे संक्षिप्त में इनका जीवन परिचय लिखेंगे, है ना। क्या पहले कैसे संक्षिप्त में लिखेंगे, फिर विस्तार से तरीका लिखेंगे, फिर रचनाएं लिखेंगे, तो किस प्रकार से करेंगे उसे देखते हैं। अब देखिए बच्चों, सबसे पहले जो आपका मुख्य बिंदु होगा वो क्या होगा कि नाम किसका। तो हम लोग जीवन परिचय किसका पढ़ रहे हैं, बिहारी लाल जी का, है ना। तो ये है हमारा पहला मुख्य बिंदु होगा। फिर जो बच्चा अगला होगा वो क्या होगा, जन्म, मतलब इनका जन्म किस सन में हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, पंद्रह सौ पंचानबे ईस्वी। एक चीज बच्चों आप लोग ध्यान में रखिएगा कि कहीं-कहीं आपको पुस्तक में मिलता है सोलह सौ तीन ईस्वी, तो ये दोनों ही सन बच्चों करेक्ट है, क्योंकि कुछ विद्वानों का मानना था पंद्रह सौ पंचानबे ईस्वी और कुछ का मानना था सोलह सौ तीन ईस्वी। तो इनके जन्म के विषय में आप विद्वानों में क्या है, मतभेद है बच्चों। अब अगला जो हमारा मुख्य बिंदु होगा बच्चों वो क्या है कि इनके पिता का क्या नाम था। तो इनके पिताजी का नाम पंडित केशव राय चौबे, ठीक है। इनके पिताजी का नाम क्या था, पंडित केशव राय चौबे। अब अगला जो हमारा मुख्य बिंदु है इसमें कि जन्म स्थान, मतलब इनका जब जन्म हुआ था वो स्थान कहाँ था, है ना, स्थान कौन सा था, तो बसुआ गोविंदपुर जो कि ग्वालियर के पास था। अब अगला देखते हैं, तो सबसे पहले हम लोगों ने देखा नाम बिहारी लाल जी, उसके बाद इनका जन्म पंद्रह सौ पंचानबे ईस्वी और पिता का नाम क्या था बच्चों, पंडित केशव राय चौबे, और जन्म स्थान बसुआ गोविंदपुर। और इनकी शिक्षा की बात करें तो काव्य शास्त्र की शिक्षा ग्रहण की थी इन्होंने। उसके बाद अगला जो बिंदु है मृत्यु, इनकी मृत्यु कब हुई थी, सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में हुई थी, ठीक है। और अगला जो है बच्चों मुख्य बिंदु हमारा कि रचना, इनकी रचना एकमात्र यही इनकी रचना थी, कौन सी, बिहारी सतसई। और एक चीज और आपको बता दें, आप लोग भी ध्यान में रखिएगा कि कभी-कभी बहुविकल्पी प्रश्न बनता है यहाँ से कि ये जो बिहारी लाल जी है इनकी जो रचना है बिहारी सतसई, इसमें कितने दोहों का संग्रह माना जाता है, तो ये भी ध्यान रखिएगा कितने, सात सौ उन्नीस दोहों का संग्रह माना जाता है, ठीक है।
719 दोहों का संग्रह माना जाता है। तो ये चीज आप ध्यान में रखिएगा। और एक चीज और, ऐसे ही आप अपने संक्षिप्त में जब जीवन परिचय लिखेंगे आप अपनी परीक्षा में, तो ऐसे ही संक्षिप्त में इन मुख्य बिंदु को लिखिएगा। उसके बाद देखते हैं आप विस्तार से, है ना, विस्तार से कैसे लिखेंगे। तो देखिए, रीतिकाल के प्रतिनिधि कवि बिहारी लाल जी का जन्म सन पंद्रह सौ पंचानबे ईस्वी में हुआ था। ठीक है, जैसा कि अभी बच्चों पिछले उसमें बताया कि सोलह सौ तीन ईस्वी भी करेक्ट है, है ना, दोनों आप परीक्षा में लिख सकते हैं। कि लगभग ग्वालियर के पास बसुआ गोविंदपुर गांव में हुआ था। ये तो अभी हम लोगों ने संक्षिप्त में भी देखा। उसके बाद देखिए, इनका बचपन बुंदेलखंड में व्यतीत बिहारी लाल, ये यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया है बच्चों, व्यतीत हुआ, ठीक है, व्यतीत हुआ। तो ये ध्यान में रखिएगा कि वाक्य क्या है कि इनका बचपन बुंदेलखंड में व्यतीत हुआ। उसके बाद युवावस्था में ये अपनी ससुराल मथुरा में आकर रहने लगे। तो इनकी ससुराल कहाँ थी बच्चों? मथुरा, ठीक है। और ये एक लाइन है जो कि इससे आप ध्यान में रख सकते हैं, परीक्षा में लिखने के लिए आपसे मिस्टेक भी नहीं होगी, है ना। और ये अच्छा तरीका भी है। देखिए, जन्म ग्वालियर जानिए, खंड बुंदेले बाल, तरुणाई आई सुघर, मथुरा बस ससुराल। मतलब इनका जन्म बच्चों ग्वालियर में हुआ था, है ना। और जो इनका बाल यानी जो बचपन था वो कहाँ व्यतीत हुआ था? बुंदेलखंड में। और इसके बाद जो इनकी ससुराल थी वो कहाँ थी? मथुरा में। मतलब युवावस्था में जब ससुराल थी वो कहाँ थी? मथुरा में थी। तो इतना क्लियर है। आगे देखते हैं कि इतना विस्तार से लिखने के बाद कैसे करेंगे। तो देखिए, जयपुर के मिर्जा राजा जयसिंह के आप आश्रित कवि थे। कौन? बिहारी लाल जी। उसके बाद देखिए, जयपुर में रहकर ही इन्होंने अपने एकमात्र ग्रंथ, जिसका नाम क्या है बच्चों? बिहारी सतसई, है ना, एकमात्र ग्रंथ बिहारी सतसई की रचना की, जिसमें सात सौ उन्नीस दोहे हैं। अभी जब हम लोगों ने संक्षिप्त में देखा तो उसमें पढ़ा भी कि जो इनकी एकमात्र रचना क्या थी? बिहारी सतसई, तो उसमें सात सौ उन्नीस दोहे हैं। अब आगे देखिए कि राजा जयसिंह बिहारी का बड़ा सम्मान करते थे, सम्मान करते थे। ये इनको प्रत्येक दोहे पर एक स्वर्ण मुद्रा पुरस्कार रूप में देते थे। कि मतलब जब ये दोहे लिखते थे तो प्रत्येक दोहे पर इनको स्वर्ण मुद्रा पुरस्कार के रूप में देते थे, है ना। कितना बढ़िया था ना। चलिए, कहा जाता है कि महाराजा जयसिंह, इनका नाम ध्यान में रखिएगा, है ना, जयसिंह अपनी नवोड़ा पत्नी के साथ प्रेम पाश में लिप्त थे और राजकाज का पूर्णतया परित्याग कर चुके थे। मतलब वो उनके प्रेम पाश में क्या थे? लिप्त थे, और जो उनके कर्तव्य थे, है ना, उसका क्या कर चुके थे? परित्याग कर चुके थे।
यह दशा देखकर बिहारी ने एक ऐसा दोहा लिखकर भेजा, मतलब वो दोहे तो लिखते ही थे, है ना, फिर उन्होंने इनके लिए, किसके लिए, जयसिंह के लिए एक ऐसा दोहा लिखा कि जयसिंह पुनः कर्तव्य पद पर अग्रसर हो गए, मतलब उसके बाद वो अपने मार्ग, मतलब सही मार्ग पर आ गए। अब देखिए, बिहारी की मृत्यु सन सोलह ईस्वी में हुई थी। अगर ये भी, ये तरीका आप लिखते हैं अपनी परीक्षा में बच्चों, इससे बेहतर तरीका और कुछ भी नहीं होगा कि कैसे आप संक्षिप्त में लिखेंगे, विस्तार में लिखेंगे। अभी कुछ और है कि जो कि आप परीक्षा में रचना लिखेंगे बच्चों, है ना। इनकी रचना और नहीं है, मतलब एकमात्र एक ही रचना है, वो भी क्या है, बिहारी सतसई। अभी इसके आगे हम लोगों ने पढ़ा भी था, तो और ज़्यादा आपको ध्यान में रखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इनकी एकमात्र रचना ही थी। क्या थी वो? बिहारी सतसई, जिसमें हम लोगों ने पढ़ा भी कि 719 दोहों का संग्रह है इसमें। और एक और ध्यान में रखिएगा कि केवल एक छोटे से ग्रंथ की रचना करके बिहारी साहित्य जगत में अमर हो गए। तो इन्होंने एक यही छोटे ग्रंथ की रचना की थी, ठीक है, ये आप बिल्कुल ध्यान में रख सकते हो। और बच्चों ये बिल्कुल सही तरीका है आपके एग्जाम में लिखने का। अब देखिए, तो आज की क्लास में हम लोगों ने हिंदी काव्य खंड के चौथे अध्याय के बारे में, जिसमें हम लोगों ने बिहारी लाल जी का जीवन परिचय पूरा सही ढंग से देखा है, है ना, कि कैसे आप अपनी परीक्षा में लिखेंगे। तो आज की क्लास में बच्चों इतना ही। मेहनत करते रहिए, पढ़ाई करते रहिए, परीक्षा में बिल्कुल बेहतर करेंगे आप, पूरी उम्मीद है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।